हेलो गाइस, मैं निशा प्रजापत, आपका Gurukuldham में स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ 125 से मल्टीप्लाई करने की आसान ट्रिक। 125 को आप किसी भी संख्या से मल्टीप्लाई करो, आप पाँच में उसका आंसर निकाल सकते हो। देखो किस प्रकार चौंसठ को 125 से मल्टीप्लाई करोगे तो चौंसठ में आप आठ का भाग दो, आठ का भाग दोगे तो आठ आ जाएगा, उसके आगे तीन बिंदु लगा दो, आठ हजार। इसी प्रकार छप्पन में आठ का भाग दो और उसके आगे तीन बिंदु लगा दो, छप्पन बटा आठ कितना आएगा, सात, और उसके आगे तीन बिंदु लग गए, सात हजार। ये अपना इस प्रकार क्यों हुआ, इसका क्या रीजन है? इसका देखो रीजन ये है, इसका रीजन ये है चौसठ इंटू एक सौ पच्चीस, अगर आप इसमें आठ का भाग दोगे या आठ का साथ में इसको आठ से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या इससे आपके क्वेश्चन में कोई प्रभाव पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। लेकिन इससे अपन को फर्क पड़ने वाला है। क्या पड़ेगा? चौसठ में अगर आप आठ का भाग दोगे तो आपका आंसर आठ आएगा, ठीक है, आठ इंटू, और इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करते हो तो आपका आंसर हजार आता है, तो इंटू हजार, तो अपना आंसर हो गया आठ हजार। इसी प्रकार छप्पन में हुआ है, छप्पन में आप आठ का भाग दो और इसको करो 125 से मल्टीप्लाई और साथ में आठ से मल्टीप्लाई, ये तो आपको मिलके हजार बन जाएगा और इसका आंसर सात आ जाएगा, तो सात इंटू हजार सात हजार। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन है 96 इंटू एक सौ पच्चीस, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।